मनीशा और बेविका ने किया स्टार्टिंग डेज को याज टोनी ने किया अलविश की तारीफ वेल बिग बॉस के घर में हमने देखा लाइफ कॉंसर्ट में अलविश की टोनी काफी ज्यादा तारीफ करते हुए नजर आते हैं और उनके हीरो दिखाई देने की बात कहते हैं और एलविश को फिल्म में काम करने के एडवाइज भी देते हैं जनता भी एलविश के लिए चमकर हूटिंग करती हुए नजर आती है जिसे देखकर मनीश और बाकी घरवाले काफी ज्यादा अपके बक्के हो जाते हैं बेवी का एलविश के रौ्प होने की बात भी कह रहे होती है टोणी अलविश को बाहर से एंग्री यंग मैन मानने की बात बताते हैं और एल्विश की काफी ज्यादा तारीफ कर रहे होते हैं टोनी एल्विश का बड़ा फान होने की बात भी कहते हैं और एल्विश को पूरा इंडिया प्यार करता है यह उन्हें बताते हैं टोनी एल्विश का फान बेस यूज करके अपने गाने को कर दान्स भी करते हैं एलविश काने की काफी ज़्यादा तारीव भी करते हुए नजर आते हैं वहीं अपनी गोर्फरिंग को भी आने की दोरान मेसेज दे देते हैं वहीं अलविश भांगरा भी करते हुए नजर आ रहे होते हैं, अलविश सभी को स्टेज पर इन्वाइट करते हैं, मनिशा बेविका और अलविश साथ में डांस करते हैं, अलविश आज अपना घर तूच जाने की बात भी कह रहे होते हैं, टोनी ककर की वचा से वहीं मनिशा से अपने आप पर परोस्त करने को कहती है पूझा करते हैं सब साने को का इजोआ क्याते हैं एक साथ स्टेज पर धमाल मचाते हुए भी नज़र आते हैं कॉनसा खतम होने के बार और लब करने की बात कहते हैं अदरिश के तिल को भी टोनी रील बताते हैं वहीं अब शेक्ट टोनी से सप्पूर्च भी माँगते हुए नजर आते हैं तोनी पूजा को इंस्पाम ने लिए होड़ी वहीं बिग बॉस 24-7 लाइफ कवरेज को आज खत्मत हो जाने की बात सभी घरवालों और जनता को बताते हैं और जनता से कहते हैं कि वह अपने फेवरेट कंटस्टेंड को वोट करें क्योंकि वोटिंग लाइन अभी भी चालू है बेबी का मनीशा तोनी की कैमेस्ट्री की त आप कर रहे होते हैं बेबी का इन सारी चीज़ों को याद करके इमोशनल होती हुई भी नजर आती हैं वहीं अपका घर में वह स्कॉंसर्ट पर क्या कुछ है कहना हमें कॉमेंच्छ जरूर बताए ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें